देश के लोकप्रिय कथा व्यास और इन दिनों चर्चा में हैं बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर। चर्चा इस बात की है कि नागपुर में उनकी कथा के दौरान कुछ लोगों ने इस बात को लेकर विवाद कर दिया कि उन्होंने कथा को बीच में छोड़ा, जबकि इस मामले की सच्चाई कुछ और है। इन दिनों बागेश्वर धाम सरकार की कथा छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में चल रही है। यहाँ पर महाराष्ट्र नागपुर का वह शिष्य मंडल भी पहुँचा है जो नागपुर में आयोजित होने वाली पिछली कथा को पूरी तरह से देख रहा था। हमने महाराष्ट्र नागपुर के इस शिष्य मंडल से बात की और जानने का प्रयास किया कि आखिर नागपुर में हुआ क्या था। कथा के आयोजक राजेश मोटघरे ने बताया कि दरअसल पूरा मामला एक घटिया पब्लिसिटी का है। उन्होंने बताया कि महाराज की कथा 11 जनवरी तक ही थी और इसकी जानकारी पूर्व में अखबारों में भी छप चुकी थी। जब महाराज वहाँ से 11 जनवरी को कथा संपन्न करने के बाद निकले तो घटिया प्रसिद्धि के लिए कुछ लोगों ने ये कह दिया कि वे चुनौती से डरकर भाग गए।
मेरा नाम राजेश मोटघरे है और मैं आयोजन से शुरुआत से जुड़ा हूँ। ये तो उनकी जो संस्था है, उनकी संस्था की प्रसिद्धि के लिए इस प्रकार का प्रयास किया जा रहा है। महाराज जी की कथा 11 तारीख तक रहेंगी करके आयोजन समिति को पहले से ही मालूम था और पेपर में भी और महाराज जी के कथा में भी इसका उल्लेख आ चुका है। हितवाद नाम का दैनिक है इंग्लिश का, उसमें सात तारीख को ये बता दिया गया था। उस दैनिक में ये है कि ग्यारह तारीख को महाराज कथा करके जाने वाले हैं। तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि उनका हेतु अपनी संस्था की प्रसिद्धि के लिए ही वो इस प्रकार का कार्य कर रहे हैं और वो एक प्रकार से सनातन हिंदू लोगों की जो भी ये जो कथा चल रही है तो उसमें किस प्रकार का विघ्न डाले या उसके प्रति कैसा सम, लोगों के मन में संभ्रम पैदा किया जाए, इस यह, यह हेतु इनका है, ऐसा दिखता है। वो मीडिया से ही, मीडिया के माध्यम से ही बात कर रहे थे तो उनको जवाब भी मीडिया के माध्यम से ही जा रहा था।
उनके द्वारा
यदि उनको हमने ये भी आह्वान किए थे कि वो कभी भी आकर देख सकते तो उनको मीडिया के माध्यम से ही गया था आह्वान, तो उन्होंने क्यों नहीं स्वीकार किया उसको?
उनका कहना था कि हमने खबर भिजवाई थी कि वो सूचना
किसी को किसी भी प्रकार की ना लिखित ना मौखिक किसी से भी संपर्क किया गया है। हिंदू लोगों के मन में ही इस विषय को लेकर काफ़ी चीड़ है। आ, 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 हमारे हिंदू समाज के लोग इसके लिए एक प्रोटेस्ट करने वाले 20 तारीख को विश्व हिंदू परिषद के तरफ से। कथा 5 तारीख से 13 तारीख तक, क्योंकि हमारे सारे जो लिटरेचर है या पोस्टर है, बैनर्स है या पत्रिका है, वो तो पहले डाला डाल चुके थे ना। पर महाराज जी का प्रवास 11 तारीख तक ही रहने वाला है, यह पहले ही बताया जा चुका था, सभी को इसकी सूचना थी।
इस मामले में नागपुर के और श्रद्धालु भी रायपुर पहुँचे, उनसे भी हमने बात की और जानने का प्रयास किया कि आखिर नागपुर में क्या हुआ था।
क्या नाम है?
मेरा बंडू जी उर्फ पंजाबराव एकनाथ जी खनते हूँ। मैं आयोजक का अध्यक्ष था नागपुर में, नागपुर उमरेठ शिष्य मंडल बागेश्वर धाम नागपुर। ये कुछ नहीं, अपनी संस्था के प्रसिद्धि के लिए ये कर रहे साहब। ये ना कोई इन्होंने अपने हमारे कमेटी को लिखित कोई लेट पत्र भेजा था, ना कोई संदेशा भेजा था, सिर्फ माध्यम के उसके ये प्रचार कर रहे। जैसा कि गुरुदेव की जो पहले कथा थी पाँच से तेरह तक थी, उस वो हिसाब से कार्ड छप गए थे पहले से, इसके वजह से उनको लग रहा है कि पाँच से तेरह तक कथा थी। मगर गुरुदेव ने तीन हमको आठ दिन पहले ये बताया कि पाँच से ग्यारह तारीख तक ही नागपुर में कथा है। और वैसे नागपुर के हितवा इंग्लिश पेपर है उसमें आया है सात तारीख को क्या गुरुजी की कथा ग्यारह तारीख तक ही है। और गुरुजी के जो गुरु है शिष्य गुरु रामा भद्राचार्य, उनकी कथा सालासर में चल रही थी, तो वो गुरुदेव को जन्मदिन गुरुदेव के साथ मनाते, इसलिए उन्होंने दो दिन पहले ही बता दिया था कि कथा दो दिन पहले मेरे गुरुदेव का जन्मदिन है, मेरे को वहाँ जाना है करके उन्होंने ग्यारह तारीख तक ही कथा रखी। और गुरुदेव का जो जन्मदिन सालासर में मना रहे थे रामा भद्राचार्य का, उधर गुरुजी गए थे। ऐसा कोई नहीं हो, पेपर से माध्यम से ही वही दिए, कोई संपर्क नहीं साधा समिति से, ना कोई कांटेक्ट किया उन्होंने। महाराज जी के पक्ष में हिंदू विश्व हिंदू परिषद नागपुर बीस तारीख को संविधान चौक में धरना प्रदर्शन करनी करने वाले गुरु जी के समर्थन में कि हिंदू धर्म के ऊपर ये एक आक्रोश जो विरोध दर्ज कर रहा है, इसके समर्थन में हम बीस तारीख को संविधान चौक में रैली करने वाले हैं हिंदू पक्ष में।
तो कुल मिलाकर महाराष्ट्र की अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के श्याम मानव इस पूरे मामले में झूठ बोलते नजर आ रहे हैं। श्याम मानव ने पिछले दिनों दावा किया था कि उन्होंने बागेश्वर सरकार को चुनौती दी थी कि वे उनके दस लोगों के विषय में जानकारी बताएँ और इस चुनौती के बाद बागेश्वर सरकार नागपुर की कथा छोड़कर भाग गए। पिछले तीन दिनों से इसी मामले को लेकर bageshwarmaharaj पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री भी तमाम जगहों पर पत्रकारों से इस मामले की बात कह रहे हैं कि वे निर्धारित कथा के बाद ही निकले हैं, जबकि श्याम मानव उनके नागपुर छोड़ने के बाद अलग ही राग अलाप रहे हैं। अब नागपुर के रहने वाले इन लोगों ने इस मामले की सच्चाई बताई है।
विलास जवादे, मानवत परभनी, महाराष्ट्र से आया हूँ।
कहाँ से आए हैं?
नागपुर में एकदम बढ़िया लगा दरबार भी, इसलिए मैं दर्शन के लिए और आया और कथा का आनंद लेना चाहता हूँ। नहीं, वो अभी को कुछ लोग रहते हैं, उनको मुंह नहीं देने का, क्योंकि भगवान है, सब कुछ भगवान के ऊपर है और ये स-, सच है। हाँ, महाराज जी निस्वार्थ भावना से कर रहे कार्य।
बहुत सही है। बजरंग बली की सेवा है उनकी, हनुमान जी की, जय श्री राम, उससे कुछ नहीं ज़्यादा बोलता। प्रभावित हुए तो मैंने दरबार देखा, देख लिया, जिनको पर्ची मिली वो सो सोलह पेशिया किए थे उसने, वो मेरे साथ में ही वहाँ पे हॉल पे रुका था। वो एक साधारण था लखनऊ का, उसको नागपुर दरबार में पर्ची मिली उसे और उससे प्रभावित हुआ और अच्छा लगा। मैं तो भगवान का करता हूँ एक सत्संग करने के हिसाब से, और ये सही है, सब कुछ मेरा तो भगवान के ऊपर है। मैं एक बिजनेसमैन हूँ।
कुछ लोग हैं कुछ लोग हैं जो बदनाम करने
हम्म? हाँ, कुछ लोग हैं उनको बोल नहीं सकते ना अपन। उन्होंने दिया, देखा क्या, वो बोलते क्या, वो बोलते हैं दूध में घी नहीं है। अरे तुम दूध से वो प्रक्रिया से जाओ ना, फिर तुमको घी दिखेगा। ऐसा कुछ भी बोलने से कहे क्या, तुम महाराष्ट्र के जाओ, वह Chhatarpur को पे जाओ, इक्कीस नहीं इक्यावन पेशिया करो और फिर देखो तुमका महाराष्ट्री किसी को भी दिखाओ, वो उस उस कृपा से, भगवान के कृपा से ऊपर बोलते हैं महाराष्ट्री। महाराष्ट्री नहीं बोलते कि मैं मैं हूँ, सब कुछ हनुमान जी ये बोलते, और हनुमान जी की कृपा से उनको सब जानकी मिलती। नहीं नहीं, वो तो करने वाले हैं ना, वो थोड़ी गलत हिंदू जो भी है वो प्रचार करेंगे, हिंदुत्ववादी है, अच्छी बात है ना, वो थोड़ी कि और किसी धर्म को बुराई कर रहे। वहाँ पे मैंने मुस्लिम महिलाएं भी देखी Chhatarpur में कि वो आए थे दर्शन के लिए, वो उधर धर्म के लोग भी आ रहे हैं ना वहाँ पे, वो सही दे रहे हैं। अभी कोई कुछ बोलता है उनको नहीं, उस उनकी क्वालिटी नहीं, नहीं थी, जितनी लेवल होंगी उतना वो समझेगा। अभी लॉ की तुमकी पूरी पढ़ाई होंगी तो उनको लॉ की बात समझेगी। तो ये लॉ की बात है, ये तो भगवान की बात है, अध्यात्म है। वो ऐसे बोलने से क्या होता है। वो नागपुर में बोले, मैंने भी सुना, वो श्याम श्याम जी, पर वो गलत नहीं, उनका बोलना गलत है। पहले तुम देखो, जांचो, परचो और बाद में बोलो। ऐसा भी चुप चुप नहीं बोलना, भगवान की बुराई नहीं करने की, भगवान रूप है महाराज जी। मैं तो एक महीने से, मेरे तो मेरे दीदू ने भागवत कथा बोली थी और नागपुर बोली, तो मैं दर्शन गया था, मैंने देखा और मैं हर बार भगवान का करता हूँ।